नमस्कार। कहते हैं कि जन्म और मरण भगवान के हाथ में है, ये बात हर कोई जानता है। कहते हैं कि जब मृत्यु आती है ना, आपसे पूछ कर नहीं आती। यदि आपको अपनी मृत्यु का समय पता होगा तब भी कोई कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि मृत्यु होनी या होने का समय निश्चित होता है। आपकी मौत कब होनी है, कैसे होनी है, कहाँ पर होनी है, कोई नहीं जानता, क्योंकि होनी बलवान है और होने को कोई टाल नहीं सकता। लेकिन हम अपने नेक कर्म से, ईश्वर के नाम लेने से, जप करने से, तप करने से होने के प्रभाव को कम कर सकते हैं, ताकि मृत्यु के समय हमें पीड़ा ना हो, हमें कष्ट ना हो। इसके बारे में एक कहानी है। राजा परीक्षित थे, अभिमन्यु के पुत्र थे। अब राजा परीक्षित का बेटा था राजा जन्मेजय। एक दिन जन्मेजय वेद व्यास जी के पास बैठे थे और बातों ही बातों में राजा जन्मेजय ने वेद व्यास जी को कहा कि जहाँ पे आप सब लोग इतने ताकतवर थे, इतने बलवान थे, असमर्थवान थे, जैसे भगवान श्री कृष्ण थे, भीष्म पितामह थे, गुरु द्रोणाचार्य थे, कुलगुरु थे, कृपाचार्य थे, धर्मराज युधिष्ठिर थे, ऐसे महान लोग थे वहाँ पर। फिर भी आपके समय में महाभारत का युद्ध आप लोग रोक नहीं पाए, जन धन की हानि होगी और बहुत लोगों की मृत्यु हो गई। यदि मैं उस समय वहाँ होता तो अपने पुरुषार्थ से इस विनाश को होने से बचा देता। इस घमंड भरे शब्दों से व्यास जी शांत रहे, उन्होंने कुछ नहीं कहा। बोले, बेटा अपने पूर्वजों की क्षमता पर शंका ना करना, ये तो विधि का विधान था जो बदला नहीं जा सकता। यदि ऐसा हो सकता तो श्री कृष्ण भगवान में इतनी सामर्थ्य थी कि वे युद्ध को रोक सकते थे, लेकिन उन्होंने युद्ध को नहीं रोका। राजा जन्मेजय अपने अहंकार में अपनी बात पर अड़े रहे। बोले, मैं इस सिद्धांत को मानता ही नहीं। आप तो फ्यूचर प्रिडिक्शन करते हो, तो मेरे बारे में बताओ कि मेरी मृत्यु कैसे होगी, मैं उस विधि के विधान को बदल के दिखाऊंगा। व्यास जी ने कहा, ठीक है पुत्र, यदि तुम चाहते हो तो सुनो। कुछ सालों के बाद तू काले घोड़े पर बैठकर शिकार करने जाएगा और दक्षिण दिशा में समुद्र तट पर पहुंचेगा। वहाँ पर तुम्हें एक सुंदर स्त्री मिलेगी जिसे तुम महलों में लाकर उसे शादी करेगा, और शादी करने के बाद तू वहाँ पर एक यज्ञ करेगा और वहाँ पर तुम बूढ़े ब्राह्मणों को ना बिठाकर युवा ब्राह्मणों से यज्ञ करवाओगे। मैं तुम्हें फिर भी समझाऊंगा कि तुम युवा ब्राह्मणों से कभी भी यज्ञ मत कराना, बूढ़े ब्राह्मणों से कराना। क्यों? राजा जन्मेजय ने कहा कि नहीं नहीं, मैं काले घोड़े पर ना तो बैठूंगा और ना ही घटना होगी।
व्यास जी ने कहा, अभी सुनो, मेरी बात पूरी नहीं हुई। उस यज्ञ में एक ऐसी घटना हो जाएगी कि तुम अपनी रानी के कहने पर उन युवा ब्राह्मणों को प्राणदंड दोगे, जिससे तुम्हें ब्रह्महत्या लग जाएगी। उस ब्रह्महत्या के पाप से तुम्हें कुष्ठ रोग होगा और वही तेरी मृत्यु का कारण बनेगा। इस घटनाक्रम को रोक सकते हो तो रोक लो। वेद व्यास जी की बात सुनकर राजा जन्मेजय ने शिकार पर जाना छोड़ दिया। लेकिन कहते हैं ना, जब होने का समय आता तो कोई रोक नहीं सकता। तो राजा को शिकार पर जाने की बड़ी बेचैनी सी हुई कि मैं शिकार पर जाऊं। उसने सोचा चलो काला घोड़ा नहीं लूँगा, लेकिन उस दिन अस्तबल में काला घोड़ा ही मिला। फिर राजा ने सोचा कि चलो दक्षिण दिशा में नहीं जाऊंगा, लेकिन उस दिन घोड़ा अनियंत्रित होकर दक्षिण दिशा की ओर चला गया। वहाँ पर समुद्र तट पर एक सुंदर स्त्री को देखा और उस पर मोहित हो गया। राजा जन्मेजय ने सोचा कि इसे महल में ले जाऊंगा लेकिन शादी नहीं करूंगा, परंतु उसे महलों में लाने के बाद उसके प्यार में पड़कर उसे शादी कर ली। फिर रानी के कहने पर राजा जन्मेजय ने यज्ञ किया और उस यज्ञ में युवा ब्राह्मणों को रखे गए। किसी बात पर युवा ब्राह्मण रानी पर हंसने लगे। तब रानी क्रोधित हो गई और उसने कहा कि इनको प्राणदंड की सज़ा दी जाए। राजा ने रानी के कहने पर युवा ब्राह्मणों को प्राणदंड की सज़ा दे दी, जिससे उन्हें कोढ़ हो गया। अब राजा जन्मेजय घबरा गए। तुरंत व्यास जी के पास पहुंचे और अपने जीवन को बचाने के लिए प्रार्थना करने लगे। वेद व्यास जी ने कहा, एक अंतिम अवसर तेरे प्राण बचाने को देता हूँ। मैं तुझे महाभारत में हुई घटना का याद करवाऊंगा, जिसे तू श्रद्धा से और विश्वास के साथ सुनना। इससे तेरा कोढ़ मिट जाएगा। यदि तूने किसी बात पर अविश्वास किया तो मैं महाभारत की प्रसंग रोक दूंगा, फिर मैं तेरे जीवन को नहीं बचा सकूंगा। याद रखना, अब तेरे पास ही अंतिम अवसर है। अब तक राजा जन्मेजय जी को व्यास जी की बात पर पूरा विश्वास हो गया था, इसलिए पूरी श्रद्धा से विश्वास के साथ कथा सुनने लगा। व्यास जी ने कथा आरंभ करी। कहा, जब भीम के बल से, भीम इतने बलवान थे, हाथियों को सूंड से पकड़कर उन्हें अंतरिक्ष में उछाल दिया और वो हाथी आज भी अंतरिक्ष में घूम रही है। तब राजा जन्मेजय अपने आप को रोक नहीं पाए, बोल उठे, ये कैसे संभव हो सकता है, मैं नहीं मानता। व्यास जी ने महाभारत का प्रसंग रोक दिया और कहा, पुत्र, मैंने तुम्हें कितना समझाया कि अविश्वास मत करना, परंतु तुम अपने स्वभाव को नियंत्रित नहीं कर पाए, क्योंकि यह होनी द्वारा निश्चित थी, होनी होनी थी। फिर व्यास जी ने अपनी मंत्र शक्ति से आह्वान किया और वो हाथी पृथ्वी की आकर्षण शक्ति में आकर नीचे गिरने लगे। तब व्यास जी ने कहा, यह मेरी बात का प्रमाण है।
तब जन्मेजय ने श्रद्धा विश्वास से कथा जो सुनी थी, उतनी बात में ही उसका कुष्ठ रोग सही हो गया था, लेकिन एक बिंदु रह गया था और वही बिंदु मृत्यु का कारण बना। कहानी का तात्पर्य यह है कि हमारी सबसे पहले तकदीरें बनती है, हमारी मृत्यु लिखी होती है, हम अपने हाथ से अपना भाग्य लिख कर आते हैं और जो होना होता है वो होता है, उसके बाद हमारा जन्म होता है। इसलिए कर्म हमारे हाथ में होता है कि हम अच्छे कर्म करें, लेकिन उस कर्मों का फल हमारे हाथों में नहीं होता, क्योंकि हम सब भगवान के हाथों की कठपुतली होती है। इसलिए होनी से कोई लड़ नहीं सकता और होनी होकर ही रहती है, चाहे तुम कितना भी कुछ कर लो, लेकिन भगवान की पूजा पाठ भक्ति से उसके प्रभाव को हम कम कर सकते हैं। धन्यवाद।